जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का मेरी नई वीडियो पे। तो दोस्तों यहां पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहां पर जूनियर कोर्ट असिस्टेंट के जो एग्ज़ाम करवाए गए थे उसकी आंसर की भी यहां पर जारी हो चुकी है और अभी तक यहां पर इसका रिजल्ट जारी नहीं किया गया। जी हां दोस्तों, यहां पर सभी लोग वेट कर रहे हैं कि कब तक यहां पर जेसीए का रिज़ल्ट जारी किया जाएगा और अभी तक यहां पर रिज़ल्ट के बारे में कोई जानकारी नहीं है। और दोस्तों यदि ऑफिशियल साइट पर देखें सुप्रीम कोर्ट की तो वहाँ पर भी इस पोस्ट को लेकर कोई भी अपडेट नहीं है, ना ही कोई यहाँ पर नोटिस निकाला गया है। बाकी दोस्तों यहाँ पर इस रिज़ल्ट को कंडक्ट करवाने वाली जो एजेंसी है वो एन टी ए है और दोस्तों अभी तक एन टी ए की तरफ से भी यहाँ पर कोई अपडेट्स नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर जो रिज़ल्ट जारी किया जाएगा वो एन टी ए की तरफ से पहले सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाएगा और उसके बाद यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर यह रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। तो दोस्तों सवाल ये आता है कि आखिर रिज़ल्ट यहाँ पर डिले क्यों हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर ये रिज़ल्ट डिले नहीं हो रहा है दोस्तों, इसका मेन रीज़न है एन टी ए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने वाली जो एजेंसी है एन टी ए, उसकी तरफ से ही यहाँ पर रिज़ल्ट जारी करने में डिले हो रहा है। कुछ टेक्निकल इशू हो सकता है भले ही। बाकी यहाँ पर अभी रिज़ल्ट की यदि एक्सपेक्टेड डेट की बात करें तो दोस्तों पंद्रह दिसंबर तक भी यहाँ पर रिज़ल्ट जारी नहीं होगा। और बाकी यहाँ पर यदि एक्सपेक्टेड डेट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर बीस दिसंबर से लेकर पच्चीस दिसंबर तक यहाँ पर अपन एक्सपेक्टेड डेट मान सकते हैं कि यहाँ पर बीस सितंबर से सॉरी बीस दिसंबर से लेकर पच्चीस दिसंबर तक यहाँ पर रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर एन टी ए की तरफ से क्या नोटिस आता है या सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई नोटिस आता है तो आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी दोस्तों। बाकी अभी के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना।